देखो, आज की डेट में बहुत सारे लोग जो है बेरोजगार हैं और इसलिए हमेशा रोते रहते हैं कि हमारे पास तो job ही नहीं है, हमें तो कोई job ही नहीं मिल रही। लेकिन एक मेजर प्रॉब्लम जो हम हर हर समय दूसरों को, हर समय सरकार को दोष देते रहते हैं। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि job नहीं मिल रही है वो एक प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं ये बोल रही हूँ कि हर समय दूसरों को दोष देने से अच्छा, हर समय सरकार को दोष देने से अच्छा ये है कि हम एक बार अपने गिरेबान में भी झाँक लें कि हमारे अंदर क्या कमी है जो हमें job नहीं मिल रही है। ठीक है, बहुत सारे लोग मुझे दिन भर में, अभी भी अगर आप अपनी मेल आईडी खोल के दिखा दूं, बहुत सारे लोग मुझे दिन भर मेल करते रहते हैं कि हमें आपके यहाँ वीडियो एडिटर रख लीजिए, थंबनेल मेकर रख लीजिए। और मैं ऑनेस्टली तुमको बताऊं कि I work under an agency क्योंकि डिजिटल मीडिया, ठीक है, तो मुझे ऑनेस्टली किसी थंबनेल मेकर की, एडिटर की, ऑप्टिमाइज़ करने के लिए किसी की भी कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी बहुत बार ऐसा हुआ है कि जब आप लोग मुझे इतने सारे you know mail भेजते रहते हैं कि हमारी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है, हमें कोई job नहीं दे रहा, आप हमें job दे दीजिए या व्हाट, तो मैंने बहुत सारे लोगों को चांस दिया भी है। लेकिन उनकी मेजर प्रॉब्लम क्या होती है? उनकी मेजर प्रॉब्लम ये होती है, अरे भाई एक बात समझो, I am an individual, I am a solo person, ठीक है, यहाँ कोई मेरी कोचिंग नहीं चल रही है कि जो मुझे लाखों रुपए आते हो तो मैं आप लोगों को लाखों रुपए ऑफर कर पाऊंगी। मेरी जितनी कैपेसिटी है मैं उतना ऑफर करती हूँ। बहुत बार बहुत लोग काम करते हैं एंड then उसके बाद छोड़ के चले जाते हैं कि हमसे नहीं हो रहा, और उनको क्या होता है, उनको पैसे बहुत कम लगते हैं। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि हाँ पैसे मैं कम नहीं होंगे, लेकिन मैं ये बोल रही हूँ कि बहुत सारे लोगों की ये प्रॉब्लम होती है कि उनको ऐसा लगता है कि उनको वो तभी job करेंगे जब उनको 50,000 की job मिलेगी या 40,000 की job मिलेगी, वो खाली तभी job करेंगे, अदरवाइज वो job नहीं करेंगे। क्योंकि उनको लगता है अरे यार दस बीस हज़ार रुपये कौन कमाएगा, दस पंद्रह हज़ार रुपये की job कौन करेगा, उसमें क्या हो जाएगा। तो मैं आपको बता दूँ कि जब भी आप मुझे मेल करते हैं तो इस एक्सपेक्टेशन के साथ मेल ना करा करें कि मैं आपको कोई 50,000 की job दे दूंगी या आपको you know कोई 40,000 की job दे दूंगी। आप सबको भी पता है कोई मेरा चैनल इतना बड़ा कोई चैनल नहीं है और मैंने अ, अभी अभी खुद खुद ने भी पढ़ाना स्टार्ट करा है, तो मेरी जितनी कैपेसिटी है मैं उतना ही आपको ऑफर कर सकती हूँ। सेकेंडली, ये वाली जो बात है कि बहुत सारे लोग सोचते हैं कि भैया हमें तो 50,000 की job मिलेगी, हमें तो 40,000 की job मिलेगी, हम तभी करेंगे। ये जो मेंटालिटी है आपको, this mentality will take you nowhere, ठीक है। ऐसे लोगों का कुछ नहीं हो सकता है। आज की डेट में प्राइवेट job, अगर आप सोचोगे आप मुझे तो 50,000 की मिलेगी, 30,000 की मिलेगी तभी मैं करने जाऊंगा, किसी को नहीं मिल रही है। आज की डेट में आपने कोई कोर्स करा हो, एमबीए करा हो, बीए करा हो या कोई भी करा हो, ज़्यादा से ज़्यादा 15-20 हज़ार से सबकी स्टार्टिंग हो रही है, नॉर्मल बात हो रही है अगर आपने किसी नॉर्मल कॉलेज से करा है, ठीक है, तो इसी से सबकी स्टार्टिंग हो रही है। और अगर आपको करना है स्टार्ट तो यहीं से आपको स्टार्ट करना पड़ेगा। हर कोई स्टेप्स धीरे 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 करके लेता, तब आप 50,000 पे पहुंचोगे, 1 लाख पे पहुंचोगे, फिर 1.5 लाख पे पहुंचोगे। लेकिन ये सोच के कि मुझे तो 50,000 की job चाहिए, मुझे तो 40,000 ही चाहिए, मैं तो इससे Choti job ही नहीं करूंगा, तो फिर आप कहीं भी ग्रो नहीं कर पाओगे, आप कहीं भी नहीं रह पाओगे, क्योंकि आजकल का वो टाइम नहीं है।
बहुत लोग दस हज़ार से पंद्रह हज़ार से स्टार्ट करते हैं, स्टार्टिंग में यही आजकल सबको मिल रहे हैं, ठीक है। मैं प्राइवेट जॉब्स की बात कर रही हूँ, बहुत लोग इससे स्टार्ट करके बहुत आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। मैंने ऑनेस्टली मैं बताऊँ, मैंने अपने घर में ही बहुत सारे लोगों को देखा है। तो ये एक्सपेक्ट करके मत बैठो कि मैं तो बहुत लायक हूँ, मुझे तो पचास हज़ार की job मिलेगी तो ही मैं job करूँगा या करूँगी, अदरवाइज़ तो मैं job ही नहीं करूँगी। धीरे धीरे करके आप करोगे तो आप एक दिन पचास हज़ार भी और एक लाख भी और दो लाख भी हो जाएंगे, लेकिन उसके लिए आपको स्टार्ट करना पड़ेगा। अगर आप फ्रेशर हो, कहीं आपने job नहीं करी है, तो कुछ भी कराओ भाई, दस पंद्रह बीस हज़ार रुपये की ही job मिलेगी, इससे ज़्यादा नहीं मिल पाएगी। आप मेरे पास भी आते हो तो मैं भी मैं ऐसे ही job आपको ऑफर करूँगी, सॉरी ऐसे ही job मैं, वैसे तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप लोग मेल करते हो तो मेरा जितना कैपेसिटी है उतना ही मैं आपको कर पाऊँगी, ठीक है। तो अगर आप इस मेंटालिटी के साथ चलोगे, ये रिग्रेसिव माइंडसेट के साथ चलोगे कि हम तो छोटी job ही नहीं करेंगे, हम इतने कम पैसे की job ही नहीं करेंगे, तो बाय the way आपका कुछ नहीं होने वाला है लाइफ में, ठीक है। धीरे धीरे करके ही चीज़ें आगे बढ़ती है। अगर मैं ये सोचती रहती कि यार मेरे तो एक हज़ार सब्सक्राइबर है, मैं वीडियो क्यों बनाऊँ, दो हज़ार सब्सक्राइबर है, कभी कभी मेरे चैनल पे बहुत कम व्यूज़ आते हैं, कभी कभी बहुत ज़्यादा भी आते हैं, मिलियन में भी आता है, तो भी मैं वीडियो बनाती हूँ। ये नहीं सोचो अरे यार मेरे चैनल पे तो इतने सारे सब्सक्राइबर है, एक हज़ार व्यू आ रहे हैं, तो मैं वीडियो क्यों बनाऊँ। So that is not how the things work, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिए एंड तब तक के लिए ध्यान रखिए, खुश रहिए। Till then bye, take care.